विदा करो अब मुझे। प्रिया की शादी हो रही है और वो रो रही है क्योंकि अब उसकी विदाई होने वाली है। तभी।
बुआ उठो ना बुआ।
अरे क्या गोलू, सपने में भी मेरी शादी में अड़चन डाल रहा है।
अरे बुआ उठो ना, मुझे स्कूल जाना है।
तेरे पापा कहाँ हैं?
अरे वो तो आज जल्दी ऑफिस चले गए। पापा ने कहा बुआ को बोलना वो तुझे छोड़ देंगी, वैसे भी वो फ्री तो है।
ऐसा कहा तेरे पापा ने? मैं फ्री हूँ? अरे मेरी भी जॉब है, मैं भी ऑफिस जाती हूँ। शादी नहीं हुई इसका मतलब मैं फ्री हो गई? रुक जा, आने दे तेरे पापा को रात को, खैर नहीं उसकी।
वो सब बाद में कर लेना, आपका तो सालों से चल रहा है। अब मुझे स्कूल छोड़ दो, चलो ना।
हाँ चल, पहले तुझे स्कूल छोड़ देती हूँ। प्रिया अपने भतीजे को स्कूल छोड़ने जाती है, जहाँ उसे स्कूल की एक पुरानी दोस्त मिल जाती है।
अरे प्रिया, तुम यहाँ?
अरे काजल, कैसी हो तुम? कितने वक्त बाद मिल रहे हैं हम, यहाँ कैसे?
बस तुम्हारी तरह अपने बेटे को स्कूल छोड़ने आई थी।
अरे नहीं नहीं, वो मेरा बेटा नहीं है, वो मेरे भाई का बेटा है।
अच्छा, तो तुम्हारी कोई बेटी है क्या?
आ, नहीं, मेरी अभी तक शादी नहीं हुई है काजल।
क्या तुम्हारी अभी तक शादी नहीं हुई? लेकिन तुम्हारा भाई तो तुमसे छोटा है ना, उसका बेटा भी है, और तुमने अभी तक शादी क्यों नहीं की?
बस कोई लड़का समझ में नहीं आ रहा।
प्रिया, हमारी क्लास में सबकी शादी होगी, सबके बच्चे भी हैं, किसी के तो दो दो हैं। तुम्हें नहीं लगता तुमने कुछ ज़्यादा ही देरी कर दी है?
अरे आजकल तो ऐसा ही चलता है काजल, मैं ना थोड़ी करियर ओरिएंटेड हूँ ना, बस इसलिए।
हाँ ठीक है, लेकिन मेरी मानो तो अब तुम्हें शादी कर लेनी चाहिए। पैंतीस साल की उम्र लड़की की कम नहीं होती।
हाँ तो एक काम करो ना, तुम ही बता दो कोई लड़का, मैं तो आज के आज शादी करने को तैयार हूँ।
क्या हुआ, क्या सोच रही हो?
<laughs> अरे कुछ नहीं, अब मैं चलती हूँ, मुझे ऑफिस भी तो जाना है।
हाँ फिर कभी मिलते हैं सब सहेलियाँ।
<laughs> हाँ क्यों नहीं। मुझे नहीं मिलना इन सबसे, अगर मिली तो ये सब तो अपने बच्चों की बातें कर रही होंगी और मेरे पास तो कोई बॉयफ्रेंड भी नहीं है जिसके बारे में बता सकूं। क्या किस्मत है मेरी। प्रिया की उम्र तैंतीस साल थी, लेकिन अभी तक उसकी शादी नहीं हुई थी और इस वजह से उसे हर जगह इसी बात को लेकर ज्ञान सुनना पड़ता था। अरे भाभी जी, लड़कों की कमी नहीं है, लेकिन आपकी बेटी की उम्र भी तो हो गई है ना। अब ये खुद तैंतीस की है तो मैं लड़का कहाँ से ढूंढूं अंकल? हैं, आप ही बताइए।
हाँ मैं समझ सकती हूँ बहन जी, लेकिन पैंतीस साल का लड़का ये लग नहीं रहा।
अब मैं तो कोशिश कर रही हूँ ना बहन जी, कम उम्र वाले लड़के खुद से बड़ी उम्र की लड़की से शादी तो नहीं करेंगे, हैं? और आपको तो चौंतीस पैंतीस साल के लड़के अच्छे नहीं लगते, बताइए मैं क्या करूँ? तूने अभी तक वैसे भी कुछ नहीं किया, तभी तो घर में बैठी हूँ। सालों से इसका चेहरा देख रही हूँ, अब तो इसका चेहरा मुझे देश के नक्शे से भी ज्यादा याद हो गया है। अरे प्रिया तू आ गई, पुत्र राजा देख ये लड़का कैसा देख रहा है तुझे।
ये लड़का है? ये तो दो बच्चों का बाप लग रहा है आंटी जी।
पुत्र जी, आपकी शादी सही टाइम पे हो गई होती ना तो आज आपके भी दो बच्चे होते। अब तेरी भाभी को ही देख ले, छब्बीस साल की है, एक बच्चा भी हो गया जो स्कूल जाता है।
हाँ तो आपने सही टाइम पे अच्छा लड़का दिखाया होता तो आज मेरी विदाई हो चुकी होती और मेरे बच्चे आपको नानी नानी कह रहे होते।
अरे मैंने तो जब तू बाईस की थी ना तब से रिश्ते दिखाना शुरू किया है पुत्र जी। तेरे इतने नखरे, इतने नखरे, ये नहीं वो नहीं, इसका नाक ऐसा उसका काम ऐसा। अब देखते देखते दस साल हो गए देख। और जिन लड़कों को मैंने तेरे लिए दिखाया था ना, अब उनके तो बच्चे भी हो गए।
अरे गुड्डू आंटी, ये लड़का सच में ही अंकल लग रहा है। दीदी के लिए कोई अच्छा सा लड़का बताइए ना प्लीज़।
हाँ बहन जी देखिए ना, अब तो हम भी थक गए हैं इसके लिए रिश्ते देख देख कर।
हाँ तो मैं क्या करूँ? मैं चली जाऊँ घर छोड़ के? आप कहो तो चली जाती हूँ।
अब ज़्यादा मत बोल प्रिया, जब देखो चिड़चिड़ करती रहती है।
अब रहने दो बहन जी, बच्ची है। अरे बच्ची भी नहीं है, मेरा मतलब है रहने दो बहन जी, मैं देखती हूँ कोई अच्छा सा अंकल, मेरा मतलब है अच्छा सा लड़का इसके लिए।
जी शुक्रिया बहन जी। क्या हो गया है तुझे, ऐसे बात करते हैं क्या बाहर वालों के सामने?
तो क्या करूँ? आप ही कह रही थी थक गए हम इसके लिए रिश्ता देखते देखते।
ऐसा ही बर्ताव रहा ना तेरा तो कोई शादी नहीं करेगा तुझसे प्रिया।
वैसे भी कौन सी शादी हो रही है मेरी? हाँ, आपने पहले राहुल की शादी करवा दी, जबकि वो मुझसे छोटा है।
अरे तो क्या करती मैं, उसे भी कंवारा रख देती तेरी तरह। तुझे तो राजकुमार चाहिए था अपने लिए, इसीलिए कभी कोई कमी तो कभी कोई कमी निकालती रही लड़कों में। अब देखो कोई मिल ही नहीं रहा।
हाँ तो मैं आपका क्या बिगाड़ रही हूँ? अपना कमाती हूँ, अपना खाती हूँ, आपसे पैसे नहीं मांगती मैं।
देख कविता देख कैसे बात कर रही है ये लड़की। तुझे क्या लगता है तेरे खाने पीने से हमें दिक्कत होगी? कुछ भी बोलती है ये लड़की। अरे एक माँ का दिल जानता है कि उसकी जवान बेटी जब घर में बैठी हो तो कैसा लगता है। जब लोग बार बार पूछते हैं अभी तक नहीं हुई शादी, क्या कोई कमी है क्या आपकी बेटी में? तुझे क्या बताऊँ कैसा लगता है बेटा।
हर वक्त बस यही इमोशनल ड्रामा चलता रहता है यहाँ। शादी शादी शादी। मैं जा रही हूँ ऑफिस, मुझे इस बारे में कोई बात ही नहीं करनी। ऐसा नहीं था कि प्रिया नहीं चाहती थी शादी करना, लेकिन अब बात यह थी कि उसकी उम्र के लड़के मिलना मुश्किल हो गया था जो प्रिया को भी पसंद आ सके।
अरे ओ प्रिया, आ गई तुम। आज की ताज़ा खबर सुनाओ।
क्या हुआ अब? अरे तुम्हें नहीं पता क्या? अरे क्या नहीं पता?
अरे हमारे बॉस है ना, उन्होंने तीसरी शादी कर ली है।
क्या? वो तो साठ साल के हैं, तीसरी शादी कर ली?
<laughs> सच में, यहाँ लोगों की एक शादी नहीं हो रही और ये यहाँ तीन तीन कर रहा है।
मुझे ताना मार रहे हो क्या?
अरे सॉरी सॉरी, मैं तुम्हें ताना नहीं मार रहा था, मैंने तो ऐसे ही बोल दिया।
हाँ हो जाएगी शादी प्रिया, अभी तुम्हारी उम्र ही क्या है?
तैंतीस की हूँ, अगले कुछ महीनों में चौंतीस की हो जाऊंगी मैं। क्या?
<laughs> मुझे लगता है तुम्हें जॉब से ब्रेक लेकर लड़कों ही ढूंढने चाहिए अभी। <laughs>
लाओ दो।
क्या दूं?
अरे लड़के का पता दो ना, अभी जाती हूँ उससे शादी कर लेती हूँ।
अरे मेरे पास कहाँ से आया लड़के का एड्रेस?
हाँ तो अगर लड़का नहीं ढूंढ सकते तो ज्ञान भी मत दो प्लीज।
हाँ हाँ चलो अपना काम करते हैं सब।
सबको ज्ञान देना है बस। अरे कोई अच्छा सा लड़का भी बता दो। हे भगवान, आपको भी मैं नज़र में नहीं आती क्या? किसी को तीन तीन शादी का सुख दे रहे हैं आप और मुझे एक का भी नहीं। हमारे समाज में शादी ना होना एक बड़ा मुद्दा माना जाता है, इसीलिए क्या रिश्तेदार और क्या पड़ोसी आपके घर के इस मैटर में पड़े ही होते हैं अक्सर। अरे जानकी कहाँ रह गई?
अरे ये फिर आ गई जले पर नमक छिड़कने।
माँ मैं तो भाग रही हूँ कमरे में। अरे प्रिया सुन तो, कहाँ जा रही है? <laughs> अरे कहीं नहीं जा रही हूँ आंटी, <laughs> सालों से सोच रही हूँ कहीं चली जाऊँ। क्या?
अरे इसका मतलब है ऑफिस की छुट्टी है आज इसे, इसलिए कहीं नहीं जा रही।
अरे ये तो बहुत अच्छी बात है, मुझे तुझसे ही काम था आज। क्यों, नए ताने सोच के आई हैं क्या आप सुनाने के लिए? क्या?
अरे इसका मतलब है कौन सी नई खबर लाई हो तुम आज?
ये इसके सारे मतलब तुम ही क्यों समझती हो, मुझे क्यों समझ में नहीं आते? खैर छोड़ो, मैं ये कह रही थी कि आज तू घर पे है तो मुझे नए शादी के कार्ड की डिज़ाइन दिखा दे ज़रा। क्यों, आप फिर से शादी कर रही हैं क्या? अंकल ने फाइनली छोड़ ही दी आपको? क्या?
अरे इसका मतलब है कि किसकी शादी है जो कार्ड देखना है।
अरे वो मेरी काम वाली है ना, उसकी बेटी की शादी है, अभी बीस साल की ही तो है। तो वो बोल रही थी कि उसे कुछ डिज़ाइन चाहिए। मैंने सोचा भले का काम है, मैं कर देती हूँ।
अच्छा, उसकी बेटी की भी शादी हो रही है? उसकी बाकी तीनों बेटियों की हो गई?
अरे कब की हो गई जानकी, उनके बच्चे भी हैं। अब ये सबसे छोटी वाली लड़की है ना, उसकी भी विदाई हो जाएगी। अरे प्रिया तुझे तो याद ही होगी वो इमली, तेरे पास चॉकलेट लेकर जाती थी ना कभी कभी। हाँ याद है। हाँ अब तो उसकी भी विदाई हो रही है। पता नहीं हमारे प्रिया का भाग कब खुलेगा। अब तो वो सबकी मम्मी लगने लगी है, है ना? उम्र भी तो हो गई है। खैर छोड़ो, मुझे ना ये सारी बातें करने में मज़ा नहीं आता। मैंने तो सोचा किसी की मदद हो जाएगी, कार्ड का डिज़ाइन पसंद कर लूंगी तो। हाँ हाँ क्यों नहीं। ये इमली को तो आपसे खास लगाव होगा नहीं आंटी? मैंने सुना था आपके बेटे और इसके बीच में कुछ चल रहा था, है ना माँ?
अरे क्या बोल रही है ये लड़की?
हाँ शायद आपके बेटे को रिजेक्ट कर दिया है इमली ने, तभी तो कहीं और शादी करी है। मैं आपको ना कार्ड के डिज़ाइन भेज देती हूँ, ठीक है?
आजकल की लड़कियों को तो शर्म ही नहीं है बड़ों से बात करने की।
अरे अभी अभी तो आपने कहा आंटी कि मैं बड़ी हो गई हूँ, मम्मी लगती हूँ, फिर तो आपको भी मुझसे तमीज़ से पेश आना चाहिए, है ना? लेकिन आपसे तो होता नहीं वो।
अरे कावेरी बच्ची है वो, ऐसे ही गुस्से में कुछ भी बोल दिया। प्रिया अंदर जाओ।
अरे पर मैंने
अंदर जाओ।
जान के देख ले, तेरे कहने पर इसे माफ कर रही हूँ मैं, वरना प्रिया की बदतमीजी बढ़ती ही जा रही है दिन ब दिन। प्रिया का गुस्सा सबको दिख रहा था, लेकिन उसकी तकलीफ किसी को समझ नहीं आ रही थी। समाज का उस पर दबाव डालना, सबका उसे अजीब नज़रों से देखना, ताने मारना, ये सब काफ़ी था उसके बर्ताव को चिड़चिड़ा बनाने के लिए। दीदी नाश्ता कर लीजिए। नहीं, नहीं खाना मुझे, खा लीजिए आप सब।
अरे किस बात का गुस्सा है? हाँ, कल माँ ने बताया मुझे कि कैसे आपने कावेरी आंटी को खरी खोटी सुनाई।
तो क्या करती, चुपचाप सुनती रहती सब।
अरे उनका काम ही है सब बातें फैलाना। आप उनके साथ बदतमीजी से बात करेंगी तो पूरे मोहल्ले में आपको बदनाम करेगी, फिर कौन करेगा आपसे शादी?
अरे नहीं करनी मुझे शादी, बस।
तो क्या पूरी जिंदगी इसी घर में पड़े रहना है, भाई के घर में?
भाई का घर? ये मेरा भी घर है, समझा? पापा ने इसका आधा हिस्सा मेरे नाम पे किया है।
अच्छा अब समझा, इसलिए आपको शादी नहीं करनी है क्योंकि इस घर का आधा हिस्सा चाहिए आपको।
तू पागल हो गया क्या? क्या बातें कर रहा है?
पहले आपके लिए इतने रिश्ते आते थे, फिर भी आपको नखरे थे। अब देखो कंवारी बड़ी बहन घर में बैठी है, क्या क्या बोलते हैं लोग।
हाँ, तुझे तो बड़ी चिंता है अपनी बड़ी बहन की, तो तू ही करवा दे शादी फिर।
मेरे हाथ में होता ना तो कब की करवा देता। मैंने तो कहा था उस मल्होत्रा से कर लो शादी।
उस मल्होत्रा से? उसकी शादी पहले से ही टूटी हुई है, एक बच्चा है उसका। तू चाहता है कि मैं उससे शादी करूं?
दीदी आपकी जितनी उम्र है ना, अब आपको कोई राजकुमार नहीं मिलने वाला जिसके आप सपने देख रही हैं। मेरी मानो तो अब ऐसे ही रिश्ते आने वाले हैं आपके लिए।
अरे अब बस भी करो तुम दोनों।
आप सुन रही है ना माँ, ये क्या कह रहा है?
अरे सुना मैंने सब, उसकी गलती नहीं है। सारा दिन ताना सुन सुनकर उसका दिमाग खराब हो गया है बस।
आप सबका दिमाग खराब हो रहा है, जरा मेरी सोचिए। लोग मुझे क्या क्या कहते हैं कि तेरे छोटे भाई ने तो शादी कर ली, बच्चा भी हो गया, कहीं तुझ में कोई कमी तो नहीं है? इसके भाई का तो इसकी पड़ी नहीं, खुद का संसार बसा के बैठा है। ऐसे ऐसे ताने मैं रोज सुनती हूँ, लेकिन आज तक मैंने तुझसे कभी नहीं कहा कि तूने पहले शादी क्यों की, कहा कभी? लेकिन तुम सब भी अब मुझसे तंग आ गए हो, मैं जानती हूँ। इसलिए अब जो भी अगला रिश्ता आएगा उसमें मेरी शादी फिक्स कर देना, मैं हाँ कर दूंगी, और कर देना मुझे विदा।
कहते हैं बाहर वालों का दर्द देना इतना नहीं चुभता जितना अपनों का चुभता है। प्रिया के साथ भी यही हुआ। उसके घर वालों ने जब उस पर ताने कसे तो वो काफ़ी उदास हो गई थी। अब तो बस यही था कि विदा कर दो मुझे।
ये लो प्रिया भी आ गई। यहाँ प्रिया, तुझे कुछ दिखाना है, तेरे लिए रिश्ता आया है।
गुड्डू आंटी मैं तैयार हूँ, चाहे कोई भी हो, कैसा भी दिखता हो, कुछ भी करता हो, मैं तैयार हूँ।
लेकिन बेटा मेरी बात तो सुन ले, वो लड़का।
कोई भी कमी हो चलेगा, शादीशुदा है ना, बच्चा है, वो भी चलेगा। मुझे उसकी फ़ोटो भी नहीं देखनी, मैं तैयार हूँ। आप सब मम्मी से डिस्कस कर लीजिए, उन्हें भी हाँ कह दीजिए।
प्रिया मेरी बात तो सुन बेटा।
मेरी तरफ से हाँ है, आप उन्हें कह दीजिए, और अगर उनकी तरफ से भी हाँ है तो हम सीधा शादी करेंगे।
लेकिन लड़के के बारे में पहले सुन तो लेती बेटा।
एक बार उसने ठान लिया तो अब किसी की नहीं सुनेगी वो।
प्रिया ने बिना देखे और बिना उस लड़के के बारे में कुछ भी जाने शादी के लिए हाँ कह दी, और लड़के वालों को भी ये रिश्ता मंजूर था, इसलिए दोनों घरों ने मिलकर प्रिया और योगेश की शादी तय कर दी। अब तो आप दोनों खुश हैं ना? फाइनली इस घर से जा रही हूँ मैं।
बेटा हम तुझसे उतना ही प्यार करते हैं, तू हमें गलत मत समझ।
एक बार दूल्हे को तो देख लो दीदी।
मेरे नसीब में जो भी हो अब मैंने स्वीकार कर लिया है। अब बस मुझे विदा होना है इस घर से।
वो तो मैं कर ही दूंगा तुम्हें विदा, बस एक बार अपने दूल्हे को देख तो लो।
राहुल प्रिया को जब मंडप में ले आता है तो उसका दूल्हा योगेश वही लड़का था जिसे एक वक्त पर प्रिया पसंद करती थी, लेकिन योगेश पढ़ाई करने के लिए विदेश जा चुका था। लेकिन उसकी शादी योगेश के साथ ही हो रही थी।
क्यों पसंद आया दूल्हा?
हाँ या ना?
हाँ।
और तुझे मैं ये बता रही थी कि योगेश तुझे शादी के बाद विदेश ले जाएगा, तुम दोनों वहीं रहोगे।
क्या सच?
हम्म सच। फाइनली दीदी घर से नहीं इस देश से भी विदा ले रही हैं। जीजा जी अब आप ही संभालना इसे, हमने तो कर दी अपनी बेटी विदा, अब आप जानो आपकी मुसीबत जाने।
मैं खुद चाहती हूँ कि जल्दी करो मुझे विदा, इससे पहले कि कावेरी आंटी आ जाए। <laughs>